Mutual fund की कई कैटेगरीज हैं, जैसे equity fund, debt funds, hybrid funds, international fund इत्यादि। और विद इन दैट भी आपके पास बहुत सारे चॉइस हैं। यदि हम इक्विटी की बात करें तो large cap, mid cap, small cap, multi cap, flexi cap, sectoral, thematic. तो मतलब कई बार ये डिफ़िकल्ट हो सकता है कि कौन से फंड अच्छे हैं और फिर वो जो फंड्स अच्छे हैं क्या वो आपके लिए सूटेबल हैं या नहीं हैं। तो आपकी इस दुविधा को दूर करने के लिए मैं अक्सर आपके प्रश्नों के माध्यम से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ कि कौन से फंड्स आपके लिए सूटेबल हो सकते हैं। तो इसी कड़ी में आज मैं आपके कुछ प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करूँगा। नमस्कार, मैं हूँ Pankaj Mathpal. तो शुरू करते हैं ये सवाल जवाब का सिलसिला। और पहला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है हिरेन भट्ट ने। हिरेन जी, आपने बताया कि आप रिसेंटली रिटायर हुए हैं अपने नौकरी से और एक करोड़ रुपया आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। आपने कहा है कि आपका रिस्क एपेटाइट जो है वो लो टू मॉडरेट है। आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो है रेगुलर इनकम जनरेट करना और उसके लिए आप एसडब्ल्यूपी के सहारे आ, पैसे विड्रॉ करना चाहते हैं और साथ ही आप ये भी चाहते हैं कि आपकी कैपिटल भी अप्रिसिएट हो टाइम के साथ। और आपने कहा है कि आप ऐसा चाहते हैं कि अराउंड 70 परसेंट जो है वो आपका पैसा जाए लो रिस्क वाले फंड्स में और 30 परसेंट हाई रिस्क में। तो आपने कहा है कि 70 परसेंट आप प्लान कर रहे हैं कि आप बैलेंस एडवांटेज फंड में, लार्ज कैप में, मल्टी एसेट में और कंजर्वेटिव हाइब्रिड में इन्वेस्ट करें और साथ ही 30 परसेंट जो है उसे आप फ्लेक्सी कैप, मल्टी कैप इत्यादि में इन्वेस्ट करें। मैं आपको बताना चाहूँगा कि बैलेंस एडवांटेज फंड जो कैटेगरी है, इस कैटेगरी के फंड्स का भी काफ़ी लार्ज एक्सपोजर होता है इक्विटी में और यहाँ तक कि कुछ फंड्स ऐसे भी हो सकते हैं जिनका 100 परसेंट एक्सपोजर किसी वक्त पर इक्विटी में हो। इसी तरह से लार्ज कैप की बात की जाए तो लार्ज कैप भी इक्विटी फंड्स होते हैं जहाँ पर minimum 80 percent allocation large cap oriented equity shares और इक्विटी रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट्स में करना होता है। तो कहने का मतलब यह है कि यदि आप एक तरफ कह रहे हैं कि 70 परसेंट एलोकेशन जो हो वो आपका कम जोखिम वाले फंड्स में हो, तो फिर बैलेंस एडवांटेज फंड्स और लार्ज कैप फंड्स को कम जोखिम वाला फंड नहीं माना जा सकता। हाँ, कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड की बात की जाए तो यहाँ पर कह सकते हैं कि जो एलोकेशन है वो 10 परसेंट टू 25 परसेंट ही इक्विटी में होता है, बाकी डेट में रहेगा। तो यहाँ आप कह सकते हैं कि जो फंड है उसका रिस्क थोड़ा सा कम रहेगा। इवन यहाँ तक कि जो आपने एग्जाम्पल दिया मल्टी एसेट एलोकेशन फंड का, तो अधिकतर मल्टी एसेट एलोकेशन फंड्स में इक्विटी एक्सपोजर मिनिमम 65 परसेंट होता है, यानी कि इक्विटी एक्सपोजर जो होगा वो 65 परसेंट या उससे अधिक होगा उस स्कीम के टोटल असेट का। तो यहाँ पर रिस्क कम कहाँ है, रिस्क तो बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो यदि आप लमसम पैसा इन्वेस्ट करके और तुरंत एस डब्ल्यू पी शुरू करना चाहते हो तो उसके लिए इक्विटी फंड्स, यहाँ तक कि कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड्स या इक्विटी सेविंग्स फंड्स भी सूटेबल नहीं माने जा सकते। उसके बजाय आपको डेट ओरिएंटेड फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आप क्या कर सकते हैं, आइडियली आपको आ, इस पैसे को इस तरह इन्वेस्ट करना चाहिए कि पहले दो साल का जो कैश फ्लो आपको मैनेज करना है उतना पैसा आपको डेट ओरिएंटेड फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए। उसके बाद थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर के लिए आप कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड्स और इक्विटी सेविंग्स फंड्स को कंसिडर कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा investment आपका हाइब्रिड फंड्स यानी कि स्पेशली बैलेंस एडवांटेज फंड और मल्टी एसेट एलोकेशन फंड्स में हो, जहां से आप अगले दो साल के लिए पैसे विड्रॉ कर पाएं। तो यानी कि यहां पर आप ये देखें कि दो साल का कैश फ्लो आपका मैनेज हो, उसके बाद भले ही वो जो पोर्टफोलियो है दो साल का वो आपका निल हो जाए। उसके बाद अगले, जैसे मैंने कहा कि दो साल के लिए आप कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड्स में इन्वेस्ट करेंगे या इक्विटी सेविंग्स फंड में करेंगे, वहां भी आप दो साल का पैसा रखिए कि वो पूरा पैसा दो साल तक चल सके और उसके बाद जीरो हो जाए, और उसके बाद अगले दो साल का पैसा आपका बैलेंस एडवांटेज फंड्स और मल्टी एसेट एलोकेशन फंड्स में रह सकता है। और उसके बाद बाकी का जो पैसा आपने इन्वेस्ट किया होगा उस पैसे को पहले पाँच छः साल आप बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाएंगे, यानी कि उसमें से आप कुछ भी विड्रॉ नहीं करेंगे। लेकिन अब से छः साल के बाद, क्योंकि हमने यदि इस तरह से पहले छः साल का प्रोविजन बना लिया है, तो आपको उस इक्विटी पोर्टफोलियो से छः साल के बाद ही पैसे विड्रॉ करने की जरूरत पड़ेगी और इन छः सालों में वो आपका इक्विटी पोर्टफोलियो जो है वो काफ़ी ग्रो भी हो चुका होगा। और फिर आप या तो डायरेक्टली उन इक्विटी फंड से विड्रॉ कर सकते हैं या फिर आप फिर से उसमें से कुछ पोर्शन को कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड्स में स्विच कर सकते हैं और वहां से एसडब्ल्यूपी कर सकते हैं। तो इस तरह से यदि आप एक प्लानिंग करेंगे, और शायद इस प्लानिंग के लिए आपको एक एक्सपर्ट की जरूरत भी पड़ सकती है, तब मेरे हिसाब से ये अच्छा रहेगा। लेकिन जिस तरह से आप सोच रहे हैं यहाँ पर रिस्क बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आप यदि balance advantage funds, large cap funds यहाँ पर पैसे इन्वेस्ट करते हैं और तुरंत यहाँ से विड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं, यानी कि आप सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान के जरिए विड्रॉ करते हैं, और यदि मार्केट यहाँ पर अच्छा प्रदर्शन नहीं दिखाता है तो चांसेस हैं कि आपकी जो कैपिटल है वहाँ से आप अपना पैसा विड्रॉ कर रहे होंगे। और यदि नेगेटिव रिटर्न्स होते हैं, मान लीजिए आपने इन्वेस्ट किया और अगले छः महीने सात महीने ऐसा भी हो सकता है कि रिटर्न्स नेगेटिव हो, तो ऐसे में एक तो मार्केट में गिरावट होगी और ऊपर से आप विड्रॉ कर रहे होंगे तो रिस्क बहुत बढ़ जाएगा। तो इसके लिए आपको अपने पोर्टफोलियो को आ, कई भागों में बांटना होगा और उस तरह से आपको प्लानिंग करनी होगी कि जो इक्विटी पोर्टफोलियो है, जहाँ पर इक्विटी एलोकेशन 100 परसेंट या 65 परसेंट है, वहाँ से आप फिलहाल पैसे विड्रॉ ना करें, बल्कि फिलहाल के लिए आप पैसे डेट फंड से विड्रॉ करें, आ, उसका आप इंतजाम करें और इक्विटी पोर्टफोलियो, हाइब्रिड पोर्टफोलियो को आप अलग रखें। तो यदि मेरा ये जो सजेशन है वो आपको समझ में आ गया हो तो इस तरह से आपको पोर्टफोलियो बनाना होगा, आ, तब मेरे हिसाब से ये पैसा लंबे समय तक चल भी पाएगा और साथ में ग्रो भी होगा। अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है प्रवीण कुमार ने। प्रवीण जी, आपने कहा है कि आ, मेरी गाइडेंस से आपने एसआईपी शुरू की है और लास्ट मंथ से ही शुरुआत की है। आपकी एज है थर्टी सेवन ईयर्स की और आपने टारगेट भी सेट किया है कि 20 साल में 4 करोड़ रुपए आप इकट्ठा करना चाहते हैं और अभी आपने जो investment किया है उसमें है आपके पास S B I Magnum mid cap fund two thousand की एस I P है, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में one thousand per month, Nippon India small cap में one thousand, Quant small cap fund में वन थाउजेंड और एक्सिस स्मॉल कैप फंड में वन थाउजेंड। तो तीन हज़ार रुपये आप इन्वेस्ट कर रहे हैं स्मॉल कैप में। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड का मेजर एक्सपोजर लार्ज कैप में है, वहाँ पे थाउजेंड और मिड कैप में टू थाउजेंड। मेरी एक राय होगी आपको कि आपको स्मॉल कैप में थोड़ा एक्सपोजर कम करना चाहिए। यहाँ पर आप चाहें तो एक्सिस स्मॉल कैप फंड से अपनी एसआईपी रोक दें या निप्पॉन इंडिया में आप स्टॉप कर लें और पराग पारिख फ्लेक्सी कैप में बढ़ा लें, तो ये बेहतर होगा। दूसरी बात यह है कि यदि आप six thousand rupees per month invest कर रहे हैं और 20 साल का आपका नजरिया है, यदि 12 परसेंट का सी ए जी आर मैं लेके चलता हूं तो करीब 55 लाख रुपीज इकट्ठा हो सकते हैं। यदि मैं 12 की जगह 15 परसेंट भी मान के चलूं कि चलिए लॉन्ग टर्म है और आपको अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे, तो 15 परसेंट के हिसाब से भी लगभग 80 लाख रुपीज इकट्ठा हो सकते हैं और आपका टारगेट है 4 करोड़ का। तो यहाँ पर आ, क्या करना होगा आपको, एक्चुअली पता नहीं वो आपके लिए संभव है कि नहीं है right now, but calculation purpose के लिए बता रहा हूं। यदि आप बाईस हज़ार रुपये महीने की एसआईपी करते हैं अभी और साल दर साल टेन परसेंट से उसे स्टेप अप करते रहते हैं, तब जाके बारह परसेंट के रेट पर आपको चार करोड़ मिल पाएंगे बीस साल के बाद। तो मुझे मालूम है यदि आप इस वक्त छः हज़ार की एसआईपी कर रहे हैं और मैं आपको कहूँ अचानक कि आप बाईस हज़ार कर लीजिए तो शायद ये मुमकिन नहीं होगा। कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप क्या कर सकते हैं, जो कर रहे हैं वो कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन टाइम टाइम पर आपको इसे टॉपअप करना होगा। तो आपकी क्योंकि 20 साल में कई बार इनकम बढ़ेगी, अच्छी इनकम बढ़ेगी तो आप इसे टॉपअप करते रहिए। जब जब लमसम पैसा आपके पास आए तब आप लमसम पैसा भी इन्वेस्ट करते रहें और ऐसे करके आप डेफिनेटली 20 साल में 4 करोड़ क्या उससे भी ज़्यादा जुटा पाएंगे। शुरुआत अच्छी है, बस डिसिप्लिन मेंटेन करना है और समय समय पर अपने investment अमाउंट को भी बढ़ाना है। और स्मॉल कैप फंड में क्वांट को आप रख लीजिए क्योंकि उसका जो पोर्टफोलियो है फोकस्ड पोर्टफोलियो है। बाकी के जो दो हैं उसमें से एक फंड को कम कीजिए और फिर आप पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में थोड़ा बढ़ाइए। Parag Parikh flexi cap fund majorly large cap में इन्वेस्ट करता है, उसका अराउंड 16% एलोकेशन इंटरनेशनल इक्विटी में भी है। तो यदि आप सिर्फ 1000 वहाँ पे करेंगे तो आपको यहाँ पर लार्ज कैप का एक्सपोजर, इंडियन डोमेस्टिक जो इक्विटी है उसका एक्सपोजर कम मिल रहा है। और इस हिसाब से मैंने कहा कि स्मॉल कैप में कम करके आप फ्लेक्सी कैप में बढ़ा लीजिए। All the best to you. बढ़ते हैं आगे और लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है केतन रावल ने। केतन जी, आपने बताया कि आप अहमदाबाद के रहने वाले हैं और आपने कहा है कि मेरी जो वीडियोज़ हैं वो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हैं, so thank you very much. आपने पूछा है कि अभी जो निफ्टी 50 की आप बात कर रहे हैं, जहां पर अभी निफ्टी 50 है उस हिसाब से क्या Aditya Birla Sun Life banking and PSU debt fund और Aditya Birla Sun Life corporate bond funds को आप Aditya Birla Sun Life Nifty 50 equal weight fund में स्विच कर सकते हैं। यदि आपका नज़रिया लंबा है तो आपको डेफिनेटली डेट से इक्विटी में स्विच करना चाहिए। और आप बात करें Nifty 50 equal weight index fund की तो ये अच्छा चुनाव है आपका, लेकिन एक साथ ना करें तो आप यहाँ से सिस्टमेटिक ट्रांसफ़र प्लान सेट कर लें और ऐसा करें कि जो पूरा अमाउंट है, जैसा आपने कहा है कि 5 लाख के आसपास है, इसे अगले 1 से 2 महीने में आप स्विच करें इन फंड से Nifty 50 equal weight index fund में। आप एक काम कर सकते हैं कि 10,000 पर डे की एस टी पी सेट कर सकते हैं। तो मंथ में यदि हम 20 ट्रेडिंग सेशंस एक्सपेक्ट करें तो आपके 2 लाख रुपए एक महीने में स्विच हो जाएंगे डेट से इक्विटी में। तो इस तरह से करीब टू एंड हाफ मंथ यानी कि 2.5 महीना करीब आपको लगेगा पूरे पैसों को स्विच करने के लिए। छुट्टियां भी अगर लगा लें तो 2.5 से 3 महीने आप पकड़ लीजिए, जो भी है, इस पीरियड में पूरा आपका डेट से इक्विटी में स्विच हो जाएगा। तो इस तरह से आपको ये करना चाहिए, मेरे हिसाब से वो बेहतर रहेगा। लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है यहाँ पर मेटल हेड नहीं, मैंने यानी कि आपका जो हैंडल है यूट्यूब का वो है मेटल हेड। तो आपने बताया है कि आपके फादर की उम्र है 60 इयर्स की और उनके पास 20 लाख रुपए कैश है, और मुझे उम्मीद है कि कैश का मतलब आपका यह है कि उनके अकाउंट में 20 लाख रुपए अभी अवेलेबल है। और आपने कहा है कि वो उन्हें म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं 8 से 10 साल के लिए मॉडरेट रिस्क पर, और एस I P या लमसम क्या करना चाहिए, कौन सा फंड सही रहेगा। देखिए एस I P तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि एस I P तब हम करते हैं जब रेगुलर कैश फ्लो होता है। मान लीजिए आपकी इनकम आ रही है हर महीने, उसमें से कुछ खर्च करना है, कुछ बचाना है, जो बचाना है उसे आपको Mutual fund में इन्वेस्ट करना है तो आप एसआईपी कर लीजिए। अब यहाँ पे आपने कहा है कि ऑलरेडी ट्वेंटी लाख रुपीज़ अवेलेबल हैं, तो ट्वेंटी लाख रुपीज़ आपको क्या करना चाहिए, एसआईपी नहीं करनी है, आप इसे एसटीपी यानी कि सिस्टमेटिक ट्रांसफर प्लान के जरिए इन्वेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर मेरा सुझाव ये होगा कि आपको इन पैसों को इन्वेस्ट करना चाहिए बैलेंस एडवांटेज फंड में। और बैलेंस एडवांटेज फंड में भी आपको दो फंड्स बताऊंगा, एक होगा ICICI Prudential balance advantage fund और दूसरा फंड होगा HDFC balance advantage fund. ये दोनों फंड्स काफ़ी हद तक एक दूसरे से अलग हैं, कैटेगरी सेम है लेकिन आ, इनको मैनेज करने का तरीका थोड़ा अलग है। तो जैसा मैंने कहा कि आपको इन पैसों को एसटीपी के जरिए इन्वेस्ट करना चाहिए, तो ICICI Prudential balance advantage fund में इन्वेस्ट करने के लिए पहले आप पैसों को आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ओवरनाइट फंड में पार्क कर दें और फिर वहां से आप एसटीपी सेट कर दें। हर दिन एक फिक्स अमाउंट आपके अकाउंट से यानी कि आपके ओवरनाइट फंड से स्विच होगा ICICI Prudential balance advantage fund में। इसी तरह से HDFC balance advantage fund में पैसा इन्वेस्ट करने के लिए पहले आप HDFC overnight fund में पैसों को पार्क करें और वहां से आप एसटीपी करें। अक्सर लिक्विड फंड्स में पैसों को पार्क करने का सजेशन दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको ओवरनाइट फंड्स में पार्क करने के लिए कह रहा हूँ। इसकी वजह यह है कि मैं यहाँ पर तीन या चार, तीन चार महीने या लंबी अवधि के लिए एसटीपी नहीं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप ओवरनाइट फंड में करें और विद इन टू थ्री मंथ्स पूरे पैसों को उस ओवरनाइट फंड से बैलेंस एडवांटेज फंड में स्विच कर दें। तो ये तो हो गई प्लानिंग आपके फादर के पैसों के लिए। आ, लेकिन एक बात और ध्यान रहे कि आप जब बैलेंस एडवांटेज फंड में करें या किसी भी हाइब्रिड फंड में करें, वहाँ पर भी इक्विटी का अच्छा खासा एलोकेशन होता है आ, उसमें, तो रिस्क है, लेकिन आप लंबी अवधि के लिए निवेश कर रहे हैं तो इसके लिए ये सुटेबल माना जा सकता है। लेकिन ये क्योंकि रिटायरमेंट का पैसा है तो आप अपने पिताजी को पूरी तरह से इसे एक्सप्लेन भी करें। अब आते हैं आपके पोर्टफोलियो पर। आपने कहा है कि आपकी एज है थर्टी टू ईयर्स की और रिटायरमेंट पर आपको पाँच करोड़ रुपए चाहिए, ऐसा आपने गोल सेट किया है। Nippon India small cap fund में one thousand, Quant small cap fund में one thousand, ICICI Prudential technology fund में one thousand, Parag Parikh flexi cap fund में three thousand, Aditya Birla Sun Life Nifty fifty equal weight index fund में two thousand, Motilal Oswal large and mid cap fund में two thousand, Aditya Birla Sun Life PSU equity fund में one thousand, H D F C focus thirty fund में वन थाउजेंड। क्या ये सही है? देखिए फंड्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं आपके पास, मेरे हिसाब से आपको फंड्स कम रखने चाहिए और एसआईपी का अमाउंट थोड़ा बेटर या ज़्यादा होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि स्मॉल कैप में एक्सपोजर है आपका, लार्ज कैप में भी है और Large and mid cap fund के जरिए लार्ज कैप और मिड कैप में है, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप के जरिए भी लार्ज कैप में है। दो आपने थीमेटिक फंड या सेक्टोरल फंड लिए हुए हैं, यानी कि आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल टेक्नोलॉजी फंड एक सेक्टोरल फंड है और Aditya Birla Sun Life PSU equity fund एक थीमेटिक फंड है। मेरे हिसाब से इन फंड्स में इन्वेस्ट करने की बजाय आपको जो बाकी डाइवर्सिफाइड फंड्स हैं उसमें अमाउंट को बढ़ाना चाहिए, आ, क्योंकि हम पीएसयू की बात करें या टेक्नोलॉजी की बात करें तो जिन फंड्स में बाकी जो फंड्स आपके पोर्टफोलियो में हैं उनमें भी इन सेक्टर्स का अच्छा एक्सपोजर है। तो इसके लिए अलग से ये पीएसयू फंड्स और टेक्नोलॉजी फंड्स यानी कि इन फंड्स को ऐड करने की ज़रूरत आपके लिए नहीं है। ये कब होता है? जब आपका पोर्टफोलियो बहुत बड़ा हो और उसका एक छोटा हिस्सा आप थीम बेस्ड या सेक्टर बेस्ड फंड्स में एलोकेट करना चाहें, बट क्योंकि आप शुरुआत कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से आपको डाइवर्सिफाइड फंड्स में ही इन्वेस्ट करना चाहिए। दूसरी बात ये भी समझना ज़रूरी है, कोई भी थीम या कोई भी सेक्टर हमेशा अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, तो आपको एंट्री और एग्जिट समझना चाहिए। पीएसयू में पिछले एक साल में करीब 70 परसेंट के रिटर्न आए, लेकिन अब आप यदि इन्वेस्ट कर रहे हैं और ये उम्मीद कर रहे हैं कि ऐसे ही रिटर्न्स आपको अगले एक साल में मिलेंगे तो शायद वो मुश्किल हो सकता है। आपने बताया है कि आप डेढ़ लाख रुपए हर साल आप पीपीएफ में भी इन्वेस्ट करते हैं और जानना चाहते हैं कि क्या आपका टारगेट पूरा हो पाएगा। अगर मैं 12 परसेंट के सीएजीआर पर कैलकुलेट करता हूं तो करीब two crore sixty eight lakh rupees इकट्ठा हो सकते हैं ट्वेंटी एट ईयर्स में, क्योंकि आप आपकी एज है थर्टी टू, तो सिक्सटी ईयर्स मान के चलते हैं तो ट्वेंटी एट ईयर्स हैं आपके पास, तो ट्वेंटी एट में two crore sixty eight lakh rupees करीब इकट्ठा हो सकते हैं। और यदि हम इसे कैलकुलेट करने के लिए पंद्रह परसेंट मान लेते हैं सी ए जी आर, क्योंकि बहुत लंबा टाइम है, तो करीब four crore sixty six lakh rupees इकट्ठा हो सकते हैं। तो पाँच करोड़ रुपया तो इकट्ठा होना बहुत मुश्किल नहीं है, लेकिन मतलब अगर रिटर्न ज़्यादा मिले, लेकिन फिर भी आपको क्या करना चाहिए, आपको स्टेप अप करना चाहिए। आ, साल दर साल अपने investment अमाउंट को बढ़ाते रहें ताकि आप आसानी से जो आपका टारगेट है उसे अचीव कर सकें और पाँच करोड़ नहीं उससे भी ज़्यादा अमाउंट आप इकट्ठा करें, क्योंकि इन्फ्लेशन की वजह से पैसे की वैल्यू कम हो जाती है, तो आपका टारगेट बड़ा होना चाहिए। फंड सभी आपके पोर्टफोलियो में अच्छे हैं, लेकिन थीमेटिक और सेक्टोरल फंड के बारे में मेरी राय यही है कि आपको उनमें अपनी एसआईपी स्टॉप करके और आ, जैसे आपके पास में Aditya Birla Sun Life Nifty fifty equal weight index fund है, उसमें बढ़ाना चाहिए और Motilal Oswal large and mid cap fund में आपको एसआईपी अमाउंट को बढ़ाना चाहिए। और अब लेते हैं आज का आखिरी सवाल जो पूछा है विनोद ने।
विनोद जी, आपने अपना पोर्टफोलियो डिस्क्लोज किया है, आपने बताया कि आपकी एज है 47 इयर्स और गोल है आपका तेरह साल में डेढ़ करोड़ रुपए इकट्ठा करना। एक्सिस स्मॉल कैप फंड में three thousand eight hundred rupees, Mirae Asset large mid cap fund में five thousand rupees, quant mid cap fund में three thousand eight hundred, quant flexi cap में five thousand four hundred, Tata digital India fund में one thousand five hundred, Parag Parikh flexi cap fund में फाइव थाउजेंड और टाटा स्मॉल कैप फंड में two thousand three hundred, Motilal Oswal mid cap fund में थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़। इस तरह से थर्टी थाउजेंड पर मंथ की आप एस I P कर रहे हैं। आपके पोर्टफोलियो में सभी schemes अच्छी हैं, लेकिन थर्टी थाउजेंड पर मंथ की एस I P के लिए एट schemes मेरे हिसाब से ज़्यादा हैं और साथ ही आपका एक्सपोजर इंटरनेशनल मार्केट में भी कम है, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप के जरिए ही है। अलग से भी इंटरनेशनल फंड हो तो बेहतर है, लेकिन उसके लिए पहले आपको कुछ schemes को कम करना होगा तभी अच्छा रहेगा। और जैसे स्मॉल कैप में दो फंड्स हैं, मिड कैप में आपके पास दो फंड हैं, तो फंड थोड़े कम किए जा सकते हैं। और साथ ही एक जो टाटा डिजिटल इंडिया फंड आपके पोर्टफोलियो में है, इसके बारे में मेरा कहना है कि आपको इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी IT sector में आपका एक्सपोजर काफ़ी अच्छा है दूसरे फंड्स के जरिए। जिन फंड्स में आपने इन्वेस्ट किया हुआ है, जैसे Mirae Asset large and mid cap fund है या फिर क्वांट फ्लेक्सी कैप फंड है या जो भी पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड है, सभी फंड्स के जरिए भी, इन फंड्स के जरिए भी आपका एक्सपोजर IT sector में है। और फिर अलग से भी आप IT sector का फंड ले रहे हैं, इसकी ज़रूरत मेरे हिसाब से आपको फ़िलहाल नहीं है। हालांकि आप इन फंड्स में काफ़ी लंबे समय से इन्वेस्ट कर रहे हैं और अच्छा खासा पैसा भी आपने इकट्ठा कर लिया होगा, लेकिन मेरा सजेशन ये होगा कि जैसे इंटरनेशनल फंड आपके पोर्टफोलियो में नहीं है वो होना आ, बेहतर होगा, और टेक्नोलॉजी फंड को यदि आप निकाल दें पोर्टफोलियो से तो भी चलेगा। तो जैसे आपके पोर्टफोलियो में इंटरनेशनल फंड नहीं है उसे इंक्लूड किया जा सकता है और टेक्नोलॉजी फंड में एसआईपी आप रोक सकते हैं। तो फंड्स की संख्या कम कीजिए, बाकी फंड सभी अच्छे हैं। All the best to you. तो आज के लिए बस इतना ही। आज इस video में जिन प्रश्नों के मैंने उत्तर दिए, मुझे उम्मीद है कि वो जानकारी आपको ठीक से समझ में आई होगी। अगले video में फिर किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ या आपके प्रश्नों के उत्तर के साथ आपसे मुलाकात होगी। आ, इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, लेकिन आपके जो भी सवाल या सुझाव हों आप इसी तरह से कमेंट बॉक्स में पोस्ट करते रहें। अपना ख्याल रखिए। Thank you. जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।